हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आपको पता है कि फॉरेस्ट हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, इसी बारे में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि भारत ने आखिर ऐसा क्यों कहा है कि हम फॉरेस्ट डिक्लेरेशन पे साइन नहीं करेंगे। आप सभी को पता है दोस्तों, पिछले महीने हुई थी glasgow में cop26 की मीटिंग, जिसमें काफ़ी कुछ डिक्लेरेशन किया गया था climate change के बारे में। और आप सभी को पता है इंडिया हमेशा से ही रहा है कि climate के बारे में एक्टिव रहना, उसमें डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ वगैरह करना, प्रोटेक्ट करना, हम काफ़ी आगे रहे हैं अगर वर्ल्ड लेवल की बात करें। इंटरनेशनल सोलर अलायंस है उसी का एक दोस्तों एक उदाहरण है दोस्तों। लेकिन ऐसा क्यों कहा गया है इंडिया की तरफ से, इंडिया ने क्यों रिजेक्ट किया है दोस्तों, जानेंगे यहाँ पे डिटेल में कि India refuses to sign the UK led forest declaration. दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण ये चीज़ है, जानेंगे दोस्तों यहाँ पे कि ऐसा क्यों इंडिया के द्वारा कहा गया है। आपका सभी का स्वागत दोस्तों अनअकैडमी पे, मैं हूं नीलेश। आप मुझे फॉलो कर सकते हो दोस्तों टेलीग्राम के अपने चैनल के ऊपर nilesh sir Unacademy. जानेंगे डिटेल में सारी चीज़ें यहाँ पे, देख ले दोस्तों एक्चुअली हुआ क्या है। India stays off UK led deforestation declaration COP 26 summit, जहां पे यूके ने दोस्तों ये कहा था कि हम क्या करेंगे, डिफॉरेस्टेशन करना चाहिए, हमें रोकना चाहिए पूरी तरीके से, पेड़ों को काटना नहीं चाहिए, जिससे क्या होता है लैंड डिग्रेडेशन भी काफ़ी ज़्यादा होता है। लेकिन इंडिया ने कहा है कि हम इसे साइन नहीं करेंगे। क्यों साइन नहीं करेंगे दोस्तों, जानेंगे यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, देख लेंगे एक्चुअली हुआ क्या है दोस्तों। देखिए यहाँ पे glasgow में जो लीडर्स वगैरह वहाँ पे जमे हुए थे, उन्होंने ये कहा कि देखिए फॉरेस्ट काफ़ी काटे जा रहे हैं, जिस वजह से जो लैंड यूज़ है ना, तो लैंड डिग्रेड हो रही है और काफ़ी नुकसान हो रहा है एनवायरनमेंट को, जिसकी वजह से टेम्परेचर भी काफ़ी बढ़ रहा है। तो ये एम्बिशियस डिक्लेरेशन दोस्तों था ना, ये हेल्प कर दिया डिफॉरेस्टेशन को हम स्टॉप करेंगे और जो लैंड डिग्रेडेशन है वो स्टॉप कर देंगे 2030 तक, ऐसा यहाँ पे दोस्तों बात हुई थी। लेकिन जानेंगे दोस्तों यहाँ पे उन्होंने इंडिया ने ये कहा कि जो इसमें जो ट्रेड जो वर्ड यूज किया गया है ना, जो कि इंटरलिंक करता है climate change के साथ, तो इसकी वजह से दोस्तों ये एग्रीमेंट कहीं ना कहीं फंस गया और इंडियन गवर्नमेंट ये कहीं नहीं चाहती कि दोस्तों ट्रेड वर्ड जो है इसमें यूज किया जा सके। जानेंगे दोस्तों एक्चुअली ये हुआ क्या था डिटेल में दोस्तों डिस्कस करेंगे। इस इसमें लगभग डिक्लेरेशन में 105 देशों ने यहाँ पे साइन किया है, इंक्लूडिंग यूएस है, यूके, रशिया, चाइना है। लेकिन अगर हम जी ट्वेंटी कंट्रीज की बात करें तो इसमें लगभग दोस्तों India, Argentina, Mexico, Saudi Arabia, South Africa, ये ओनली जी ट्वेंटी कंट्रीज है जिन्होंने इस पे साइन नहीं किया है। तो एक्चुअली इसमें हो क्या रहा है दोस्तों, जानेंगे डिटेल में कि एक्चुअली क्या है। देखिए 28 गवर्नमेंट आल्सो कमिटेड कि हम रिमूव करेंगे deforestation, global trade of food and other agriculture products such as palm oil, soya और कोकोआ में। और आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको तो government representing 75% global trade जो है ना, वो की कमोडिटीज होती है जो कि फॉरेस्ट से आती है दोस्तों, देख लीजिएगा। जैसे पाम ऑयल है, कोकोआ है, सोया है, जो कमिट करते दोस्तों कॉमन सेट ऑफ एक्शंस। और आपको बता दूं सस्टेनेबल रिट्रेड और reduce the pressure on the forest. तो ऐसा कहा गया है कि आप फॉरेस्ट वगैरह कट वगैरह मत कीजिएगा। लेकिन आपको बता दूं यहाँ पे including support of the small holders of farmers, क्योंकि हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि कुछ चीज़ें हमें यहाँ पे काटनी पड़ती है। ओके, फॉरेस्ट हमें कुछ रिमूव करना पड़ता है जो कि ट्रेडर्स के लिए होता है, हमारे फार्मर्स के लिए होता है, और जो कि ट्रांसफर सप्लाई चेन भी दोस्तों यहाँ पे इंप्रूवमेंट की जाती है। दोस्तों आगे जाके देखेंगे डिटेल में कि फॉरेस्ट हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट होता क्यों है दोस्तों। आप सभी को पता है कि अगर हम बात करें दोस्तों तो ह्यूज ये हमें हम फॉरेस्ट को कहते हैं lungs of our planet, right ना, जो कि एब्सॉर्ब करता है काफ़ी सारा कार्बन डाइऑक्साइड हमारे एनवायरनमेंट से। और आपको बता दूं ये फॉसिल फ्यूल जो, जो रिलीज वगैरह करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, डेफिनेटली फॉरेस्ट हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम डिटेल में बात करें दोस्तों, ये जो गैस जो होती है दोस्तों, अगर हम बात करें gas is stated to be lost at an alarming rate with an area of forest equivalent to the size of 27 football pitches getting lost every minute. मतलब अगर हम बात करें, आपको एक फुटबॉल स्टेडियम पता है कितना बड़ा होता है, अगर ऐसे 27 फुटबॉल स्टेडियम अगर हम यहाँ पे लगाएं तो उतना सब कुछ हम फॉरेस्ट क्या कर रहे हैं, लॉस्ट कर रहे हैं बिकॉज ऑफ द इमिशन. जो कार्बन डाइऑक्साइड का इमिशन हो रहा है, जो ग्रीन हाउस का यहाँ पे इमिशन हो रहा है, उसकी वजह से हम क्या कर रहे हैं, इतने सारे फॉरेस्ट हम यहाँ पे लॉस कर रहे हैं। लेकिन आप सभी को यहाँ पे एक बात बता दूं दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि और भी कि करंटली अगर हम बात करें ऑलमोस्ट क्वार्टर 23% जो ग्लोबल इमिशन है ना वो हो रहा है दोस्तों लैंड यूज एक्टिविटी की वजह से, जिसमें है डिफॉरेस्टेशन होता है, फार्मिंग की वजह से हम काफ़ी लैंड वगैरह दोस्तों यहाँ पे काटते हैं, लॉगिंग वगैरह भी दोस्तों काफ़ी चीज़ वगैरह यहाँ पे होती है, जिसकी वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करना। दैट्स वाई फॉरेस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे एनवायरमेंट के लिए, हमारे जीने के लिए। और दोस्तों ये जो डैमेज है ना दोस्तों, ये कभी खत्म होने वाला है नहीं। तो that's why most important things in the world क्या कि हमें लिमिट करना चाहिए global warming, तभी जाके हम क्या कर सकते हैं। देखिए पहले तो फॉरेस्ट आपको कट करने रोकने पड़ेंगे, उसके बाद आप, आप लिमिट कर पाते हो global warming को। तो इतनी सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको सभी को एक बात बता दूं यहाँ पे कि देखिएगा कि while also protecting the lives of the future of 1.6 billion people world wide, जो कि फॉरेस्ट में रहते हैं, और 25% ऑफ द वर्ल्ड की पॉपुलेशन की बात करें दोस्तों, वो पूरी तरह से डिपेंड है फॉरेस्ट के ऊपर, उनके लाइवलीहुड, वो उनकी डेली लाइफ दोस्तों फॉरेस्ट के ऊपर डिपेंड है। अगर आप फॉरेस्ट ही पूरी तरह से काट दोगे तो क्या होगा उनकी लाइफ का। तो इतना सब कुछ अगर फॉरेस्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है तो क्यों भारत ने साइन नहीं किया है ये डिक्लेरेशन? क्यों? तो कुछ तो रीजंस वगैरह होंगे ना। तो जाने दोस्तों कि एक्चुअली रीजंस है क्या दोस्तों, देख लेंगे यहाँ पे कि यहाँ पे कुछ कमिटमेंट किया गया है इसके बारे में। देख लीजिएगा कि किस तरह से ये अवॉइड किया जाएगा deforestation and all those things. Leaders who sign the declaration present 85% of the world's forest. जितने भी देशों ने यहाँ पे दोस्तों जो एग्रीमेंट साइन किया है वो देश कहीं ना कहीं दोस्तों इतने जो फॉरेस्ट, अगर हम बात करें ये ट्रॉपिकल इक्वेटोरियल रीजन्स के यहाँ पे दोस्तों फॉरेस्ट रीजन्स आते हैं। और आपको बता दूं कि 12 कंट्रीज हैव कमिटेड 12 बिलियन डॉलर्स दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे पब्लिक फंड्स वगैरह फ्रॉम 21 टू 25 ईयर्स, मतलब 2021 2025 तक वो यहाँ पे पब्लिक फंड्स वगैरह जमा करेंगे, किसके लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए और रिस्टोर करने के लिए फॉरेस्ट दोस्तों। और भी इंफॉर्मेशन जानेंगे दोस्तों यहाँ पे 7.2 बिलियन डॉलर्स भी दोस्तों यहाँ पे प्राइवेट जो फर्म्स वगैरह होते हैं उनसे भी दोस्तों यहाँ पे क्या किया जाएंगे, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की जाएगी प्राइवेट फर्म्स की तरफ से, और इसमें काफ़ी कारगर होगा दोस्तों ये बचाने के लिए ये फॉरेस्ट वगैरह। जानेंगे डिटेल में दोस्तों। आपको पता है कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा अगर हम बात करें रेन फॉरेस्ट होता है वो तो अमेजॉन ही होता है, लेकिन अगर सेकंड की बात करें सेकंड लार्जेस्ट कौन सा है तो वो आपका कांगो है दोस्तों। देख लीजिएगा this will include 1.5 billion dollar fund भी दोस्तों प्रोटेक्ट किया, यहाँ पे क्रिएट किया जाएगा कांगो बेसिन को प्रोटेक्ट करने के लिए। आपको पता है दोस्तों यहाँ पे इक्वेटर आता है, तो इक्वेटर के नजदीक काफी ज्यादा बारिश होती है और यहाँ पे कांगो बेसिन काफी इंपॉर्टेंट है, जो कि second largest tropical rain forest है अमेजॉन के बाद की अगर बात करें। इसमें काफी बड़ा दोस्तों नुकसान हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि इतने सारे फॉरेस्ट वगैरह यहाँ पे काटे जा चुके हैं, जो कि आपको कम हरा यहाँ पे दिख रहा है। तो इन जो रीजन्स में ऑलरेडी काफी फॉरेस्ट वगैरह थे, लेकिन ये फॉरेस्ट उतने बच नहीं पाए हैं। That's why it is really important to secure this rain forest दोस्तों। अब जानेंगे दोस्तों एक्चुअल डिटेल में अभी क्या हुआ है। ये सभी के लिए बाइंडिंग है क्या? तो नहीं, ये डिक्लेरेशन सभी के लिए बाउंड नहीं है दोस्तों। आपको बता दूं कि declaration was endorse outside the ये यूएनएफसीसीसी जो climate change का समिट होता है उसके बाहर ये डिक्लेरेशन किया गया था, and therefore it is legally non binding. तो आप मतलब देखिए cop26 की वहां पे समिट वगैरह तो, लेकिन उसमें जो भी डिक्लेरेशन किया था वो तो बाइंडिंग डेफिनेटली होगा कंट्रीज के ऊपर, लेकिन उसके साइड लाइन में दोस्तों ये एग्रीमेंट होता है, डिक्लेरेशन हुआ था, जो कि किसी के ऊपर लीगली बाइंडिंग है नहीं। और जानेंगे दोस्तों तो इसीलिए भारत यहाँ पे ये, ये चीज़ यहाँ पे कहना चाहता है कि देखिएगा कि हम क्या कर रहे हैं, recognise the land, Uh, recognize that the land uh, to meet the land use for the climate, biodiversity and sustainable development goals both global and national. ये डिक्लेरेशन कहता है कि हमें जो लैंड यूज जो है ना वो हमें रिकॉग्नाइज करना चाहिए कि वो हमें climate के लिए भी इंपॉर्टेंट है, बायोडाइवर्सिटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल्स वगैरह होते हैं उसके लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है नेशनली और अगर ग्लोबली बात करें। लेकिन ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये देख लीजिए, will require transformative further action. देखिएगा कि सस्टेनेबल प्रोडक्शन भी इंपॉर्टेंट है, कंजम्पशन भी इंपॉर्टेंट है। देखिए हमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी करना है, लेकिन यहाँ पे आपने जो वर्ड यहाँ पे ऐड किया है ट्रेड वगैरह, उससे हमें थोड़ा प्रॉब्लम वगैरह यहाँ पे है, क्योंकि अभी भी हम काफी डेवलप वगैरह कर रहे हैं और फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे काफी ज्यादा आ रही है। तो हमें सपोर्ट करना है हमारे स्मॉल होल्डर्स को जिनकी लाइफ टोटली डिपेंड वगैरह है दोस्तों, इंडिजिनस पीपल भी वहां पे है, लोकल कम्युनिटीज भी वहां पे। अगर हम यहाँ पे डिसीजन ले लेते हैं कि फॉरेस्ट को कट नहीं करना है तो वो पीपल वहां पे कैसे रह पाएंगे फिर, क्योंकि हमें फॉरेस्ट तो कटाई पूरी तरह से रोकनी पड़ेगी। तो उन स्मॉल होल्डर्स का, उन ट्राइबल पीपल का, उन इंडिजिनस पीपल का क्या होगा, क्योंकि वो तो फॉरेस्ट काटते हैं, क्योंकि वो तो पेड़ पौधे काटेंगे क्योंकि उनकी वहां पे जरूरत है। तो that's why दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे दिखा गया है कि जिनकी लाइफ दोस्तों फॉरेस्ट पे डिपेंड है, उनकी लाइवलीहुड डिपेंड है, हम उनके लिए उनसे उनके लाइवलीहुड नहीं छीन सकते। तो ये बात यहाँ पे भारत ने यहाँ पे ऑब्जेक्शन के रूप में दोस्तों कही है। और भी जानेंगे दोस्तों एक्चुअली क्या कहा है, देखेंगे कि इंडिया का ऑब्जेक्शन और क्या है। देखिएगा हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव है उन्होंने ये यहाँ पे कहा है कि देखिए यहाँ पे जो इंटरलिंक आपने जो ट्रेड के साथ किया है ना वो एक बार यहाँ पे चेंज कर दीजिए, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो लाइवलीहुड ऑफ this people है ना ये ज्यादा मैटर करती है हमारे लिए। देखेंगे दोस्तों ये फॉल अंडर डब्ल्यू, ये ट्रेड जो है ना, ट्रेड दोस्तों डब्ल्यूटीओ के अंदर आता है। आप इसमें climate change वाला इशू क्यों ला रहे हो, क्योंकि हमारा इशू पूरी तरह से अलग है और ये should not brought under the climate change declaration. Trade वाला इशू अलग रख दीजिएगा, क्योंकि ट्रेड करना तो इंपॉर्टेंट है ही इसमें, क्योंकि हमारे लोग यहाँ पे बहुत सारी चीजों का ट्रेड वगैरह यहाँ पे करते हैं। आप उसे पूरी तरह से डब्ल्यूटीओ के अंदर रख दीजिए और climate change का इशू जो है वो अलग रख दीजिएगा। तो we had आस्क, हमारे रिप्रेजेंटेटिव ने ये कहा, we had आस्क कि ट्रेड जो वर्ड है ना वो रिमूव कर दीजिए और हम इससे एग्री नहीं है।
दैट्स वाई हमने ये डिक्लेरेशन साइन नहीं किया है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। हमारी आबादी, हमारे जो इंडिजिनस पीपल है, जो ट्राइबल पीपल है, उनकी रक्षा के लिए हमने दोस्तों कहीं ना कहीं ये चीज़ यहाँ पे ध्यान में रखे हुए हमने इसे एग्रीमेंट नहीं किया है। आपको भी बता दूं कि कुछ दिनों पहले भारतीय गवर्नमेंट मतलब इंडियन गवर्नमेंट ने ये कहा था कि हम जो है ना फॉरेस्ट का कुछ लॉ वगैरह यहाँ पे अमेंड कर रहे हैं, तो रीडिफाइन हम फॉरेस्ट कर रहे हैं, उसकी जो हम कहेंगे परमिशन कैसे देना है, कितना फॉरेस्ट उसमें होना चाहिए, कौन कौन सा नहीं होना चाहिए, ये हमने अमेंड करने की दोस्तों यहाँ पे कोशिश की। और आपको बता दूं कि India is actually mulling changes to the existing forest conservation act 1980 में हम क्या कर रहे हैं, चेंज यहाँ पे कर रहे हैं, जो दोस्तों अलाउ करेगा विंडो क्या, deforestation for accommodating the key projects. दोस्तों आपको बता दूं कि कहीं ना कहीं इंडिया एक बार पे ये कह रहा है कि लाइवलीहुड ऑफ द पीपल काफी इंपॉर्टेंट है, और यहाँ पे हम दोस्तों फॉरेस्ट एक्ट जो है वो चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब डिफॉरेस्टेशन को हम अलाउ कर रहे हैं, डिफरेंट जो प्रोजेक्ट्स वगैरह वहां पे होंगे उसे हम अलाउ कर रहे हैं। ये यहाँ पे हमने चेंजेस यहाँ पे किया है। इट इज एन एफर्ट. देखिए दोस्तों, ये इससे होगा क्या कि इंडिया को काफी पीछे ये धकल देगा अगर glasgow फॉरेस्ट पैक्ट यहाँ पे होता है, क्योंकि हम यहाँ पे फॉरेस्ट काट रहे हैं डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के लिए। अगर हम glasgow प्रोजेक्ट दोस्तों यहाँ पे जो glasgow Declaration है उसे एक्सेप्ट कर लेते हो तो कहीं ना कहीं हमारे जो डिफरेंट प्रोजेक्ट्स है उसके ऊपर डेफिनेटली एक हथौड़ा गिर जाएगा और हम ये नहीं कंटिन्यू कर पाएंगे। तो that's why October second union minister ने ये कहा दोस्तों इस लेटर में कि documented fourteen aspects that it sought change in the key forest legislation. जो भी आपने दो आई थिंक पिछले महीने की बात है, पिछले महीने आप सभी ने ये चीज़ वगैरह पढ़ी होगी, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट में कहीं ना कहीं चेंज वगैरह किए जा रहे हैं मेजर प्रोजेक्ट्स को लेके, तो कहीं ना कहीं ये फॉरेस्ट वगैरह हमें यहाँ पे काटने डेफिनेटली पड़ेंगे डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के लिए। दोस्तों जानेंगे कि the law has been instrumental reducing the deforestation as it requires approval from the central government. देख लीजिए, when forest have to be diverted from the non forestry purpose, अगर नॉन फॉरेस्ट्री पर्पज, देखिए अगर फॉरेस्ट का पर्पज नहीं है, अगर आप वहां से अदर अदर जगह पे मूव कर रहे हो तो आपको अप्रूवल लगेगा सेंट्रल गवर्नमेंट का। ये यहाँ पे इस लॉ में दोस्तों कहा गया है, जो नया लॉ वगैरह बनने जा रहा है। आगे जानेंगे दोस्तों डिटेल में, आप लोग देखिएगा कि यहाँ पे हुआ क्या था मीटिंग में। ये तो इंडिया के ऑब्जर्वेशन की बात हुई, लेकिन यहाँ पे 24 अदर जो अफ्रीकन कंट्रीज है ना दोस्तों, इन्होंने जो है ना ये Glasgow declaration on the land use ये साइन किया है। अगर स्पेशली बात करें यहाँ पे डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो की, तो यहाँ पे glasgow Declaration देखिएगा कि उन्होंने already forty four lakh ninety thousand hectares of the primary जो फॉरेस्ट है वो लॉस्ट हो चुके हैं 2020 तक। तो दैट्स वाई कहीं ना कहीं ये कंसर्निंग इशू था अफ्रीकन कंट्रीज के लिए भी। दोस्तों जानेंगे डिटेल में कि 24 अफ्रीकन कंट्रीज में इंक्लूडिंग आपकी कॉन्गो है, बोट्सवाना है, कैमरॉन है, इन्होंने दोस्तों ये glasgow Declaration यहाँ पे साइन किया है फॉर द लैंड यूज. और जानेंगे दोस्तों कि एक्चुअली ये वन ऑफ द ऐसा है कि जिन्होंने अपने फॉरेस्ट जो है काफ़ी लॉस्ट किया है। जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले इमेज में बताया था कि कांगो का जो बेसिन है दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये सेकंड लार्जेस्ट रेन फॉरेस्ट है अगर अमेजॉन के बात की अगर बात करें दोस्तों, तो इसे प्रोटेक्ट करना काफ़ी महत्वपूर्ण है चीज़। ये आज हमने यहाँ पे देखी, आप सभी को थोड़ा समझ में आ चुका है कि एक्चुअली इंडिया ने इसे क्यों रिफ्यूज़ किया गया है और फॉरेस्ट का महत्व एक्चुअली है क्या और किस तरह से वर्ल्ड लेवल पर दोस्तों फॉरेस्ट की जो चीज़ें वगैरह वो डेवलप हो रही है और किस तरह से कंट्रीज वगैरह इसे अडॉप्ट कर रही है और कौन सी कंट्रीज ने इसे अडॉप्ट नहीं किया है। आ, समझ सकते हैं कि दोस्तों आपको इशू समझ में आया होगा। आ, आपकी आपके बारे में दोस्तों और एक चीज़ आपको बता दूं कि यहाँ पे प्लस कोर्सेज हम यहाँ पे लॉन्च कर रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देख लेंगे कि थर्ड नवंबर से जनरल स्टडीज़ के लिए दोस्तों यहाँ पे कोर्स लॉन्च हो रहा है। अगर आपको लगता है कि जीके जीएस की आपकी जो प्रिपरेशन है वो ठीक से नहीं हो पा रही है, ओके, तो डेफिनेटली आपके लिए बैच ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी है थर्ड ऑफ नवंबर को। अगर आपको लगता है सर जीके जीएस मेरा ठीक है, मुझे और भी काफी इसमें कम्बो चाहिए, देख लीजिए आपका यहाँ पे जीके भी कवर होगा, आपका यहाँ पे रीजनिंग, आपका मैथ्स और इंग्लिश यहाँ पे पूरी तरह से कवर किया जाएगा। टेंथ ऑफ नवंबर से ये बैच शुरू हो रही है। अगर हम बात करें ssc cgl के बारे में, सफलता बैच इसका नाम है। और आपको इसमें मिलेगा क्या दोस्तों, देख लीजिए, आपको एक बात बता रहा हूं, आप जब भी यहाँ पे प्रिपरेशन करने के लिए आते हो unacademy पे, तो प्लस में जब भी आप सब्सक्रिप्शन लेते हो ना, आप पढ़ाई कर रहे हो, क्लासेस चल रही है, तो अगर आपको कुछ डाउट वगैरह आता है दोस्तों तो क्या होगा, आपसे आपको सिर्फ करना है रेज हैंड। रेज हैंड करने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा एक फीचर जिससे आप कर पाओगे पूरी सारी बातें अपने एजुकेटर के साथ और अपने डाउट्स वगैरह यहाँ पे क्लियर कर पाओगे। काफी इंपॉर्टेंट चीज है, जिससे लाइवली बात करना काफी महत्वपूर्ण होता है। चैटिंग से एक अलग चीज होती है और अगर प्लस कोर्स लेते हो तो डेफिनेटली ये आपको हथियार मिलता है जिससे आप क्या करोगे, अपने डाउट्स लाइवली क्लियर कर पाओगे। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ एनरोल करना पड़ेगा unacademy के इन क्लासेस में। एनरोल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एकदम ईजी है दोस्तों। देखिए इतनी सारी प्राइस आपको बता दूं, चौबीस मंथ का है, बारह मंथ का, छह मंथ का, तीन मंथ का भी है, लेकिन इसके लिए एक महत्वपूर्ण चीज है कि आपको यहाँ पे ये प्राइसेस ड्रॉप हो जाएगी। लेकिन ये ड्रॉप कब होगी, जब आप लगाओगे दोस्तों एन डब्ल्यू टेन कोड, आपकी प्राइसेस स्लैश हो जाएगी सेवन जीरो टू जीरो तक, मतलब ट्वेंटी फोर मंथ का सब्सक्रिप्शन मिलेगा आपको टू नाइनटी थ्री रुपीज में दोस्तों। और आपको यहाँ पे एक, एक अच्छी बात बता दूं, टेन परसेंट डिस्काउंट तो ऑलरेडी है ही, प्लस आप अपने जो स्पेशल क्लासेस के जो क्रेडिट होते हैं अगर वो यहाँ पे यूज करते हो तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे काफी बेनिफिट मिलेगा। आप ये कोड यूज करने के बाद डिस्काउंट में भी टेन परसेंट के आगे भी डेफिनेटली जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दूं, लगता है आपको सर सब्सक्रिप्शन लेना है थोड़ा मुश्किल, तो टेंशन ना लो, आपके पास है नॉलेज, तो डेफिनेटली 50 मिनट में 40 क्वेश्चन हर संडे को कीजिएगा 12 बजे दोस्तों, जो होता है ssc कॉम्बैट, और उसमें आपको मिल सकता है बहुत सारे डिस्काउंट पाने का मौका दोस्तों। तो इसके लिए भी आपको एनरोल करना पड़ेगा हर संडे एन डब्ल्यू टेन के साथ एनरोल कर लीजिएगा और काफ़ी सारे डिस्काउंट पा लीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि कोई वीडियो unacademy पे है और जिसमें कुछ इनअप्रोप्रिएट कंटेंट वहाँ पे दिखाया जा रहा है, तो ऐसे फर्स्ट बनिएगा दोस्तों रिपोर्ट करने के लिए और अपना प्राइस, प्राइस आप डेफिनेटली क्लेम कर सकते हो अगर आप पहले ऐसे बनते हो वो, अ, अ, इनअप्रोप्रिएट कंटेंट, अ, शो करने वाले। तो दोस्तों ये था आज का सेशन। अ, मैं जान सकता हूँ कि आपको, अ, बताइएगा कि कैसा रहा आज का सेशन, आपको समझ में आया नहीं आया, आपको पता चला किस तरह से चीज़ें वगैरह थी। अगर अच्छा लगा तो डेफिनेटली लाइक कीजिएगा दोस्तों और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा, और इसी तरह के करंट इश्यूज के लिए दोस्तों बने रहिएगा अपने साथ। So till then tata bye bye, take care, अपना ध्यान रखिए दोस्तों।